नवीन अंतर्राष्ट्रीय नियुक्तियों में हमारे पड़ोसी देश नेपाल में नए राष्ट्रपति चुने गए हैं, जिनका नाम है रामचंद्र पौडेल। रामचंद्र पौडेल। अब बात करते हैं ये अंतर्राष्ट्रीय नियुक्ति हमारे लिए क्यों इम्पोर्टेंट है। देखिए, भारत, एक तो आपको अंतर्राष्ट्रीय नियुक्ति वहाँ देखना है जहाँ पर पहली बार कोई फीमेल राष्ट्रपति चुनी गई, प्रधानमंत्री चुनी गई है। इसके अलावा भारत कहाँ किन किन ग्रुप्स का मेंबर है, एस सी ओ का मेंबर है, आसियान के साथ में भारत का टाई अप चल है, है ना। इसके अलावा सार्क नेशंस हो गया, इन सब नेशंस के बारे में आपको पता रखना है। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं भारत के पड़ोसी देश नेपाल में, जहाँ पर अभी नए राष्ट्रपति का चुनाव हुआ था और इसके पहले रामचंद्र पौडेल के पहले वहाँ पर राष्ट्रपति थी विद्या देवी भंडारी, उनके स्थान पर अब नए राष्ट्रपति चुने गए हैं रामचंद्र पौडेल। इसके अलावा नेपाल में अभी थोड़े दिन पहले ही वहाँ पर नए, ये तो प्रेसिडेंट है, इसके पहले नेपाल में नए पी एम भी चुने गए थे प्रधानमंत्री, जिनका नाम था पुष्प कमल दहल। पी एम कौन है नेपाल के? पुष्प कमल दहल। अब बात करते हैं हम इंटरनेशनल रिलेशन में। तो इंटरनेशनल रिलेशन में अगर बात करी जाए तो नेपाल में कोई भी सरकार बनती है, चाहे हमारे आ, नेपाल हो या पाकिस्तान हो या अफगानिस्तान हो, वहाँ पर कोई भी सरकार बनती है तो उससे भारत के हित काफ़ी हद तक प्रभावित होते हैं। तो यहाँ पर कैसे प्रभावित होते हैं, तो हम थोड़ा सा बैकग्राउंड में अगर हम चलें पास्ट में, तो नेपाल में अगर हम बात करें तो दो हज़ार आठ के पहले नेपाल में ईयर दो हज़ार आठ के पहले वहाँ पर राजशाही होती थी, यानी कि राजा का शासन होता था। लेकिन दो हज़ार आठ के बाद में नेपाल एक लोकतांत्रिक गणतंत्र बना। लोकतांत्रिक गणतंत्र बना, जैसा भारत है वैसा नेपाल भी बना दो हज़ार आठ में। लेकिन लोकतांत्रिक गणतंत्र बनने के बाद पर वहाँ पर कुछ अलग सीन चला। कैसा कि वहाँ पर उसके बाद से ही लगातार राजनीतिक अस्थिरता रही। अगर हम दो हज़ार आठ से दो हज़ार तेईस तक का टाइम पीरियड देख लें तो पंद्रह साल के दौरान कम से कम एक दर्जन वहाँ पर प्रधानमंत्री चेंज हो गए, कई सरकारें बदल गई। जैसे कि प्रधानमंत्रियों में अगर देखें तो वहाँ पर आ, सुशील कोइराला हो गया, शेर बहादुर देउबा हो गए, शेर बहादुर देउबा हो गए, बाबूराव भट्टराई हो गए, माधव नेपाल हो गए, के पी ओली हो गए, पुष्प कमल दहल हो गए। ये सारे प्रधानमंत्री इन पंद्रह वर्ष के दौरान में ही बने। अब भारत का इससे कंसर्न क्या है, तो थोड़े दिन पहले अगर हम नेपाल में देखें तो वहाँ पर प्राइम मिनिस्टर बने थे पुष्प कमल दहल, जो कि वहाँ की माओवादी पार्टी से आते हैं, और इन्होंने सरकार के पी ओली के समर्थन से बनाई थी, और के पी ओली वो भी माओइस्ट पार्टी है। अब ये दोनों कम्युनिस्ट पार्टी, इनका रुझान थोड़ा सा चाइना की तरफ है। चाइना में आपको पता ही है कि चाइना में कम्युनिस्ट सरकार है। तो और दूसरी बात, एक तो कम्युनिस्ट सरकार चाइना में भी है और यहाँ भी कम्युनिस्ट सरकार है, तो चाइना की तरफ रुझान होना जरूरी, यानी कि एक स्वाभाविक बात है। लेकिन नेपाल के एक प्रधानमंत्री हुए थे के पी ओली, इन्होंने तो एक कदम आगे बढ़ के, यानी चाइना की तरफ रुझान होना तो ठीक है, लेकिन एक कदम और आगे बढ़ गए तो आपको पता होगा भारत और नेपाल की सीमा के बीच में आता है लिपेलुक, लिपेलुक दर्रा, जो कि आपका जो काली नदी के उधर से पास से गुजरता है ना उत्तराखंड में। उसको इन्होंने क्या करा था कि एक नक्शा, भौगोलिक नक्शा नेपाल की संसद से पारित कराया और लिपेलुक एरिया को इन्होंने भारत से छीनकर नेपाल का हिस्सा बता दिया। तो एक तो भारत और नेपाल के संबंध पहली बार यानी इतने तरह डिस्टर्ब हो, होना स्टार्ट हुए थे के पी ओली के समय में। तो यहाँ पर बात हुई थी कि पुष्प कमल दहल और के पी ओली दोनों मिलकर सरकार बनाई, तो भारत का एक भारत के लिए चिंता होना स्वाभाविक था। लेकिन राष्ट्रपति अभी जो कि रामचंद्र पौडेल बने, उसमें यह हुआ है कि पुष्प कमल दहल ने नेपाल कांग्रेस के समर्थन से रामचंद्र पौडेल को जिताया। नेपाली कांग्रेस के प्रधान आपको मालूम होगा शेर बहादुर देउवा है और उनका भारत के प्रति रुझान है, ठीक है। तो इसलिए क्या है, भारत के नेपाल के साथ संबंध सुधरने की संभावना काफ़ी है, ठीक है। तो यहाँ पर आपके MPPSC के करंट अफेयर में देखें तो दो तीन चीज़ें आती है कि नेपाल के प्राइम मिनिस्टर कौन है, पुष्प कमल दहल, जो कि थोड़े दिन पहले ही चुनाव हुआ था। इसके अलावा नवीन राष्ट्रपति जो चुने गए हैं उनका नाम है रामचंद्र पौडेल। क्लियर? तो आशा करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा लेक्चर। Thank you.